तो जैसे कि आप लोगों को प्रता है कि दिली में मैं जब गए थी 29th को congratulations करने के लिए कि 33% erection passed हुआ था तो उसके लिए और अपना खरगे जी को congratulations करने के लिए गई थी और जैसे गेट पे दरवाजा बंद कर दिया गया और मेरे उपर हमला कराया गया और मेरे पापा को भी म मैंने पहले भी मीडिया में बोला था कि मैं दो तीन दिन का वेट करूंगी तो मैंने वेट किया मुझे लगा था शायद आप पार्टी की तरफ से कुछ आएगा या आप मुझे कोई एक रिप्लाय तो आएगा तो फिर अभी मैंने डिसाइड किया है कि अभी मुझे इस च अग्की लड़ाई लड़ना चाहती है तो उस चीज पर मैंने अपना लीगल मैंने कारवाही की है जिसकी वज़े से मैंने अभी एक दो दिन हुए शायद हम लोगों को हमने ये बेजा है क्योंकि मुझे इस चीज पर अब मैं चुप नहीं बैठ हूंगी क्योंकि जब मैं गलत नहीं हूं तो मैं गलत समूंगी भी नहीं और जिसमें ये किया है और मैं चाहती हूं मैं इंफेट प्रेजेंट गॉर्मेंट से भी चाहती हूं और अपनी कॉंग्रेस पाटी से भी चाहती हूं कि उस व्यक्ति का पता लगाया जाए क्योंकि मुझे वो व्यक्ति पता बेजा गया है और नेशनल कमिशन ओफ शिडियूल कास्ट को भी बेजा है यह सब लोगों को मैंने बेजा है क्योंकि मुझे असा लगता है कि जब इन लोगों ने ओन रोड मेरे पे हमला कराया किया तो अगर मैं एफाइयर करवाने के लिए जाती हूं तो पता नहीं यह जिसकी वसे उन लोगों को सजा मिले जिनोंने मेरे साथ यह हमला करवाया है इन फेक्ट मुझे इक बाद समझ में नहीं आती कि यह सब चीज़े कराने के बाद उल्टा ही मुझे पार्टी से निकाल दिया गया है वो भी जो लेटर आप लोगों ने देखा होगा शोशल कि दो पैला रूल्ल तो यह होता है की कोई एक्स MLA यानि x MLA किसी X MLA कंडिडेट को निशकासित नहीं कर सकता उसको हक नहीं होता है मुझे अगर कोई निशकासित करेगा हो करेगा में प्रसिडेंट स्टेट प्रसीडेंट तो उनको कोई हग नी बनता है और दूसरी चीज उन लोगों ने क्या किया कि एक लैटर पर बैक डेट की एंट्री डालके मुझे निलंबित कर दिया गया है तो ये भी उन लोगों ने पूरे देश में ये जूटा खेल जो लोग खेल रहे हैं उस ये ये वकील है और यही सारा चीजे उनसे सवाल करेंगे हैं तो अब में अब कुछे और ये अच्छी टार का है कि अब वहां कि अब कर दो कर दो कि अब या अब यारे अभी कि मैं तो आभां में तो अर्चना जी क्या आपको प्रियंका गंदी जी के तरफ से या कॉंडर्स के बरिश ने ताउसे आपका प्रियंका गंदी ने ब्लॉक किया है आपका नाज़र अज़र आपका प्रियंका गंदी ने ब्लॉक किया है कि मुझे असा लगता है कि वह नंबर आप संदीप सिंग चला रहे हैं और मैंने उनसे दुर्खाइस की थी कि दीदी प्लीज आप इस चीज पर एक्शन लीजे पर वहां से मुझे ब्लॉक हो गया है तो इस चीज का मुझे हर्ट हुई हूँ मैं अब कॉर्स हर्ट हुई हूँ बट मुझे ऐसा लगता है कि वह संदीप सिंग नहीं किया है अर्शना सबसे पहले तो यह बताए कि आपको जब पाटी से निलंबित किया गया था एक हफ्ते के अंदर आपको जाना था आप नहीं गए उसके अलावा आपको निलंबित करने का कारण बताया जा रहा है कि जब आप कैंपेंग कर रहे थी एलेक्शन के दौरान उस दौरान आपके कही सारे वहिकल्स का पेविंट के लिए नहीं है और दूसरी चीज जो ही आप लेटर देख रहे हो मैं पहले भी बता चुकी हूं यह बैक डिट का ही उन्होंने डालके निलंबित कर दिया गया था क्योंकि मेरे को पार्टी से हटाने का सिफ जिम्मा जिसे कहता हूं प्रदेश अध्यक्ष पे है और उस टेम पे प्रदेश टीम से बताऊंगी जब मेरी बैंक की पूरी स्टेटमेंट आएगी कि मेरे बैंक के पैसे किन-किन लोगों ने खाए हैं जो राजी स्थान से कुछ लोग आये थे मेरे एलेक्षन में ही उन लोगों को ही मैंने पैसे दे दिक उन्होंने मुझे यह जूट बोला था कि आप ह बिसकी नहीं लुट गर्कषा और तक ordinate चुनाओं में की किताब लिखी जो पी होती हैं जिसमें आको सारे बिल्स भरने होते हैं तो उसमें वह बिल भरे होए हैं तो मेरे पास सारे सबूत है और उसके लिए मेरे जो बखील है वह ही उनको इसका जवाब देंगे पीन तरफ से एक पुलिस कप्रेंट ढाली है डिली पुलिस को यह जो अचा नाल आपको भी दिखाया है पुलिस कप्रेंट जिस पे जो इनके साथ 29.9 का जो incident था हमने पूरा नरेट किया है हमने Honorable Prime Minister of India से लेके जितने भी Delhi का अधिकारी है सबको हमने एक component लिखी है जो अर्चना की तरफ से लिखी है component क्या किया हुआ है तो उस दिन के बाद से अभी तक इनको कुछ इंसाफ नहीं मिला था कुछ चीजे इनके साथ हुई नह तो हमने एस डिस जो स्टोरी थी इनकी पूरी स्टोरी नरेट करके हमने Union of India कि जितने भी है Police Commission of Delhi से लेके Prime Minister of India से लेके सबको हमने ये एक complaint लिखाया और जो उन्होंने dispatch किया है क्योंके ये incident डिली में हुआ था तुछ इसलिए हमने ये पूरा डिली पुलिस को लिखा हुआ है incident case आप से एक एक चीज जो हुई है इनके साथ जो इन्होंने कहा है हमने पूरा ये देली पुलिस को लिखा के एक एक चीज इनकी जो चीज है जो सच्चा ही है जो इनके साथ हुआ है और होने के बाद जो आरूपी है उन पर action नहीं हुआ है हमने पूरा ये लिखा था अब ये लिखने के बाद इसको हो गया है दो दिनी अमें नहु अक्टूबर को लिखा है सब को सब जितने भी जो अथोरिटीज है पुलिस अथोरिटीज को लिखा है उसके बाद बड एक जो सबसे important जो सावाल आता है कि अर्चना जो आज Bombay में है उनको यहां बे भी काफी threats आ रहे हैं, चीजें इनको हो रही हैं कि complaint नहीं कर रहे हैं, जो भी इनको आ रहे हैं, यहां से Delhi तक अपना statement record करने जाएंगी कैसे, one, and second thing है कि यह statement record करने के फिर कैसे कराएंगी, क्योंकि यहां से वहां तक का जाने का, इनको लगता है कि इनको threat to life ह तो इसलिए हमने यह, आज एक complaint आपने देखेंगे, आज हमने जो proper legal हमारे पूरे government को माराश्टरा के CM से लेके, honorable PM तक लिखा है, और मुंबे पुलिस कमिशनर को भी हमने यह लिखा है complaint, कि हमारी जो client है अरचना, उनको travel करना है Delhi, तो आप please हमें police protection दें, जिसों बोलते हैं क्योंकि यह कोई आम complaint नहीं है, यह बहुत ही बड़ी चीज है, जो इन्होंने सब statement में दिया है, तो यह चीज के लिए इनको हमने full protection मांगा है, जिनके लिए आज यह यहां पे भी बैटींगे, क्योंकि हमने यह सब से आप देखेंगे, सब से हमने protection मांगा है, कि आप इनको अपने मुम्मे पुलिस से क्या अपने दखास किया है, अपने मुम्मे पुलिस से लेके Commissioner of Police जिसको पावर है, और Chief Minister of Maharashtra को हमने लिखा है इसके अंदर, कि हमारे जो client है, उन्होंने एक complaint किया है, देली पुलिस में complaint किया है, जो incident हुआ है, तो हमने special request किया है, कि इनने security प एक महिला होने के नाते, एक celebrity होने के नाते, आप जाती है, पगराचुलेट करने, एक महिलाओं में ऐसा क्या हुस्सा बढ़किया कि वो आप पर ऐसे पूट पड़ी, और किस प्रकार आपके पिताजी तब को जो है, वाह पर मैं देख रहती, काफी खराब विश्वस्ता, आपको ड्राइब किया जा रहा, आप आसे फावरी में जो भी है, क्या हुआ था एक ऐसा क्या बोल दिया आपने, आपको क्या हो गया कि वो चीज़ें आपको CCTV फूटेज में दिखेंगी, जब कॉंग्रेस कारा ले के बाहर चार CCTV फूटेज लगे हुए हैं, और जब मैं F. आपकोर्स पूलिस CCTV फूटेज मांगेगी, तो जितने भी लोग मुझे जो लांचन लगा रहे हैं, कि मैंने बहुत ही गलत तरीकी से बढ़ताब किया, तो उन लोगों को सामने पूरा असलिय दिख जाएगा, और पूरी दुनिया के सामने सच का पता चल जाएगा, कि मैं जस्ट मेरे डराइवर के हाथों में बुके था, फ्लावर पोर्ट था, और मैं जस्ट कॉंग्रैचिलेशन करने गई थी, और ऐसा नहीं है, मैंने उनके पीए को, यानि जो संदीप सिंग है, उनका भी कोई पीए है, जो कि अभी बैठे हुए है, मन्तरी बनके बैठे तो उसकी भी रिकॉर्डिंग्स मेरे पास है, उसका भी सारे सबूत मेरे पास है, तो जब एफाईयर हो,